Hello everybody, welcome to Ashish Singh Lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो आज की क्लास में हम हमारा letter writing स्टार्ट कर रहे हैं। Letter writing आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, क्योंकि ये हर क्लास में आ जाता है और लेटर्स तो लिखने आने ही चाहिए, क्योंकि ये आपके नॉर्मली भी काम आते हैं। कभी स्कूल में कोई एप्लीकेशन या लेटर लिखना होता है उसलिए भी काम पड़ता है ये आपको, तो लेटर तो लिखना आपको आना ही चाहिए, है ना। और ये बहुत ज़रूरी होता है और एग्जाम में लेटर तो कंफर्म ही होता है कि आता ही आता है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि letter writing हम दो पार्ट्स में करेंगे। पहले पार्ट्स में हम देखेंगे इनफॉर्मल लेटर्स कैसे लिखे जाते हैं, formal letters कैसे लिखे जाते हैं और बिजनेस पर्पस वाले लेटर्स कैसे लिखे जाते हैं। उसके बाद जो दूसरी क्लास होगी उसमें हम देखेंगे एप्लीकेशंस और रेज्यूमेज जो हैं वो कैसे बनाए जाते हैं और लिखे जाते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम तीन टॉपिक पे बात करेंगे, तीन तरीके के लेटर्स लिखना सीखेंगे, ठीक है। तो formal letters जो होते हैं आपके, वो आपके बिजनेस या official letters हो सकते हैं, सर्कुलर्स होते हैं, ऑर्डर्स होते हैं, लेटर्स ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट्स होते हैं, इंक्वायरीज होती हैं, या letters to the editor होते हैं। देखो letter to the editor तो आपके आता ही आता है, वो किस में आता है, फॉर्मल राइटिंग में होता है वो, ठीक है। एप्लीकेशन भी फॉर्मल होती है, लेकिन एप्लीकेशन जो होती है ना आपकी, वो बेसिकली आप स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ इन चीज़ों में लिखते हो, ठीक है। तो ध्यान रखना कि जो मेन टॉपिक आपके होते हैं वो एक तो होता है आपका एप्लीकेशन का, और एक होता है आपका कि भाई formal letters में letter to the editor, municipal corporation, है ना, किसी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल को लेटर लिखना, ये तो आते ही हैं। तो इसलिए formal letters ज़रूरी हैं आपके लिए। formal letters में ही हम business letters भी देखेंगे। इनफॉर्मल लेटर्स ये आपके सारे personal letters होते हैं, मम्मी पापा को, भाई को, बहन को, दोस्त को जो लेटर्स लिखे जाते हैं, जहां आपको आपकी लैंग्वेज का ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ग्रामेटिकल एरर और इंग्लिश फ्लुएंसी का ध्यान रखने की ज़रूरत है, लेकिन लैंग्वेज कैसे, एज इन कि भाई आपको ये ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं कि यार ये बुरा मान जाएगा, हाँ चल ठीक है, मतलब एक बिल्कुल इनफॉर्मल होके जिससे हम बात कर सकें, वो लेटर्स आपके इनफॉर्मल में आते हैं। क्लियर हो गया आपका ये वाली चीज़ यहाँ पर। चलो अब यहाँ पे कुछ कॉमन फीचर्स हैं जो हर लेटर में होते हैं, और वो क्या होते हैं, ये होते हैं, जिसका आपको मैं फॉर्मेट भी समझाऊंगी और जिसका मैं आपको क्या करूंगी बताती भी चलूंगी क्या क्या किस तरीके से आता है। तो आपको क्या करना है, अभी आप अपना रजिस्टर खोलोगे, रजिस्टर में क्या करना है, तीन हम पेपर लेंगे, तीन पेपर पे आप पहले लिखोगे ऊपर कि इन सॉरी formal letters का फॉर्मेट, इनफॉर्मल लेटर्स का फॉर्मेट और फिर business letter का फॉर्मेट, क्योंकि अभी सबसे पहली चीज़ जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है letter writing में वो आपकी होती है फॉर्मेट। अगर आपको फॉर्मेट ही नहीं पता, अगर आप फॉर्मेट ही ढंग से फॉलो नहीं कर रहे हो, तो आप कितना भी अच्छा कंटेंट लिख लोगे आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। तो फॉर्मेट जो है वो बहुत ज़रूरी है, इसलिए सबसे पहली चीज़ जो हम आज करेंगे वो फॉर्मेट ही देखेंगे, ठीक है। तो पहली चीज़ तो चलो ये देखते हैं कि जो हर लेटर में ज़रूरी है वो क्या-क्या चीज़ें होती हैं। पहली होती है the heading, the writer's address plus date of writing the letter. ठीक है, सबसे पहली चीज़ क्या आनी चाहिए जब भी आप एक लेटर लिख रहे हो, राइटर का एड्रेस, जो लिख रहा है, राइटर्स एड्रेस या सेंडर्स एड्रेस बोल सकते हैं हम इसे, जो लेटर लिख रहा है, जो लेटर भेज रहा है उसका एड्रेस। ठीक है, अब उसका एड्रेस क्वेश्चन में हो सकता है आपको दिया हुआ हो, आपका नाम, आपका एड्रेस, अगर नहीं दिया तो आप अपना कोई भी इमेजिनरी एड्रेस बनाओगे और लिख दोगे। ठीक है, सबसे पहली चीज़ लेटर में आपको क्या करनी होती है, सेंडर्स एड्रेस या राइटर का एड्रेस लिखना होता है। उसके बाद जिस दिन आप डेट, अ, राइट सॉरी लेटर लिख रहे हो उस दिन की डेट, मतलब आपको सपोज करो आप एग्जाम वाले दिन लिख रहे हो तो आप एग्जाम की डेट डाल देना। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो चीज़ है ये कहाँ आती है आपकी, टॉप लेफ्ट कॉर्नर में आएगी, इस तरफ आएगी, लेफ्ट साइड में आएगी, कभी भी राइट साइड में डेट नहीं डलती है। डेट कहाँ डलती है, लेफ्ट हैंड कॉर्नर में डलती है। और डेट कैसे डलेगी, पहले पूरा मंथ लिखोगे, फिर मंथ लिखने के बाद तारीख लिखोगे, फिर कॉमा लगाओगे, उसके बाद अपना ईयर डालोगे कि भाई 2023 है, 24 है, जो भी है। ठीक है, इस तरीके से डेट अगर लिख देते हो तो आपका रॉन्ग हो जाएगा। इस तरीके से डेट कभी भी नहीं डालनी है लेटर में। ठीक है, जो हम इनविटेशन और रिप्लाईज हमने पढ़ा था उसमें भी आपने ध्यान दे-, दिया होगा कि डेट का फॉर्मेट मैंने यही बताया था, क्योंकि डेट का फॉर्मेट यही होता है कोई भी तरीके के लेटर लिखने में, चाहे इनफॉर्मल हो, फॉर्मल हो, बिजनेस हो, एप्लीकेशन हो। ठीक है, तो हमेशा ध्यान रखना कि लेफ्ट हैंड साइड पे डेट आएगी और फॉर्मेट क्या होगा, पहले महीने का पूरे लेटर में नाम, फिर डेट, फिर कॉमा लगा के पूरा साल लिखोगे 2022, 23, 24 जो भी है। ठीक है, और हर लाइन एक लाइन के नीचे होगी इस तरीके से, मतलब पहले आपने एड्रेस डाल दिया, वो लाइन आ गई, फिर आपने डेट डाल दी। ठीक है, जैसे अभी 2024 है तो 2024। ठीक है, समझ आ गया किस तरीके से आपको काम करना है। पहले हेडिंग, हेडिंग में क्या है, ये हेडिंग का एग्जाम्पल, ये पूरा जो मिलके आपका बन रहा है ये क्या है, हेडिंग है। ठीक है, और हेडिंग में क्या हुआ है आपका, पहले आपको अपना एड्रेस डालना है, खुद का एड्रेस डालना है, अगर गिवन है तो वो, नहीं है तो अपना डालोगे। ठीक है, और यहाँ पे एक कॉमा भी लगा देना क्योंकि सेपरेट हो रहा है। और उसके बाद डेट का फॉर्मेट आपका ये वाला रहेगा, इस तरीके से डेट नहीं डालनी है। इतना समझ आ गया है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके मार्क्स होते हैं। क्लियर है यहाँ पर? चलो आगे देखो। उसके बाद सेकंड चीज़ जो आपको लिखनी है वो होती है सैल्यूटेशन या ग्रीटिंग, है ना, कि आप जिससे भी बात कर रहे हो उसको किस तरीके से सैल्यूटेशन दे रहे हो या ग्रीट कर रहे हो। ठीक है, ये कॉम्प्लीमेंट्री टर्म होती है, ये भी लेफ्ट साइड पे आएगी, कहाँ आएगी, एड्रेस के डेट के नीचे, फर्स्ट वाली चीज़ के नीचे आती है। फिर आता है आपका बॉडी ऑफ द लेटर, जहाँ पे आप अपना कंटेंट डालोगे, मैटर लिखोगे। ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है और बहुत ध्यान से आपको लिखना है।
इसमें आपका मेन सब्जेक्ट मैटर आ जाता है कि आप किस बारे में बात करना चाह रहे हो। उसके बाद राइटर जो है उसको प्रॉपरली सोचना है पहले कि भाई उसे क्या चीज़ कम्युनिकेट करनी है, क्या चीज़ अगले इंसान को बतानी है, किस तरीके से अपने थॉट्स लिखने हैं प्रॉपर ऑर्डर में, ठीक है। शॉर्ट और सिंपल सेंटेंसेस लिखने हैं और मेन मैसेज जो है उसको पैराग्राफ में लिखना है आपको, चाहे एक अगर सिर्फ सिंगल है, अगर आपको दिया हुआ है कि थोड़े ही वर्ड्स में लिखना है तो एक पैराग्राफ, अगर थोड़ा ज़्यादा बोला है तो दो पैराग्राफ, इस तरीके से अपना कंटेंट डिवाइड करके लिखोगे। तो यहाँ पे क्या क्या आया आपका, सब्जेक्ट आया, फिर आपको क्या चीज़ कम्युनिकेट करनी है सामने वाले को वो सबसे पहले लिखना है, फिर अपना जो भी थॉट है उसको प्रॉपर ऑर्डर में डालना है, बहुत सिंपल शॉर्ट स्वीट सा लिखना है, ठीक है। और अगर एक से ज़्यादा है तो उसको अच्छे से पैराग्राफ, मतलब एक बहुत बड़ा सारा पैराग्राफ नहीं लिखना है, छोटे-छोटे पैराग्राफ में लिखना है ताकि दिखने में भी अच्छा लगे। उसके बाद आता है आपका सब्सक्रिप्शन या कर्टियस लीव टेकिंग। यहाँ पे मतलब आप अपनी लास्ट लाइन जो भी लिखते हो, है ना, योर्स ओबीडिएंटली, योर्स फेथफुली, है ना, योर लविंग ब्रदर, जो भी आप फॉर्मल या इनफॉर्मल तरीके का लिख रहे हो। फिर उसके बाद आपका सिग्नेचर आता है। सिग्नेचर में आप अपना नाम लिखोगे, नाम लिखोगे, नाम लिखने के बाद अगर आप जैसे कोई business letter या आप कोई formal letter लिख रहे हो और आपका कोई पद है, कोई डेजिग्नेशन है तो वो डालोगे। जैसे कि आपने पहले लिख दिया यहाँ पे योर सिंसियरली, सब्सक्रिप्शन वगैरह डाल दिया, ठीक है। उसके बाद नाम लिख दिया, नाम लिखने के बाद अगर आपका कुछ भी कोई डेजिग्नेशन है तो आप वो लिखोगे। तो ये दो एग्जाम्पल है किस तरीके से आपको ये लास्ट वाली चीज़ें एक साथ लिखनी है, एक के नीचे एक। ये दो एग्जाम्पल, एक ये वाला है और एक ये वाला है। क्लियर है यहाँ तक? उसके बाद the sub superscriptions, receiver's name plus address, it is written on the envelope in which is letter to be sent. ये जो पॉइंट है ये आपके इस तरीके से काम का नहीं है, क्यों? क्योंकि ये एनवेलप पे लिखी जाती है चीज़, बट आपको ध्यान होनी चाहिए कि अगर आप कोई रियल लेटर लिख रहे हो तो उसमें जो रिसीवर का नाम और एड्रेस होता है वो आप एनवेलप पे लिखते हो, ठीक है। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई, समझ आ गया यहाँ तक। अभी अब जब हम फॉर्मेट करेंगे तो आपको और ज़्यादा क्लियर होगी कि किस तरीके से कहाँ पे क्या लिखना है और किस तरीके से किस फॉर्मेट में लिखना है, ठीक है। ये तो अभी सिर्फ मैंने बताया है कि चाहे लेटर कैसा भी हो ये सारी चीज़ें उसमें होती ही होती हैं। चलो अब हम यहाँ पे अगर फॉर्मेट की बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे इनफॉर्मल लेटर्स की। इनफॉर्मल लेटर्स जो personal letters होते हैं, जो आप अपने मा-, माता-पिता को, भाई-बहन को, किसी भी रिश्तेदार को या किसी भी दोस्त को लिख रहे होते हो, वो लेटर्स का फॉर्मेट कैसा होता है। सबसे पहली चीज़ आपकी हेडिंग होती है। हेडिंग में आपको क्या करना है, सेंडर्स एड्रेस, मतलब आपका खुद का एड्रेस, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका एड्रेस डालना है, ठीक है। उसके बाद जिस दिन भी आप लिख रहे हो, ठीक है, उसकी डेट डालनी है। अगर आपको एग्ज़ाम वाले दिन ही लिखना है जैसे, तो एग्ज़ाम की डेट डालोगे, ठीक है, एग्ज़ाम की डेट डालोगे, क्लियर है। और फॉर्मेट उसका क्या होना चाहिए, पहले पूरा मंथ इस तरीके से नाम के साथ, फिर जो भी डेट है वो, फिर कॉमा लगा के जो भी ईयर है वो। इस तरीके से आपका फॉर्मेट होना चाहिए डेट का, इसी तरफ लेफ्ट साइड पे। उसके बाद सैल्यूटेशन आता है। हम इनफॉर्मल लेटर लिख रहे हैं तो अगर मदर को लिख रहे हैं तो डियर मदर, है ना, जैसे हम हिंदी में लिखते हैं प्रिय प्रिय करके लिखते हैं, वैसे ही डियर मदर। फादर को लिख रहे हो तो डियर फादर, दोनों के लिए लिख रहे हो तो डियर पेरेंट्स, भाई के लिए लिख रहे हो तो डियर ब्रदर, फ्रेंड के लिए लिख रहे हो तो डियर और उसका नाम। सपोज करो हम अमित के लिए लिख रहे हैं तो डियर अमित, ठीक है। इस तरीके से आप सैल्यूटेशन डालोगे। सैल्यूटेशन डालने के बाद आपकी बॉडी शुरू होती है जहाँ पे आपका कंटेंट होता है। तो उसमें देखो, जब भी आप जो है स्टार्ट कर रहे हो कोई भी लेटर पर्सनल, तो आप ये वाली लाइन याद रख सकते हो, hello I hope you are well, it has been, यहाँ पे टाइम लिख दो कि दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए, एक हफ्ता हो गया, फलाना जो भी हो गया, वो टाइम डालना है आपको। सिंस आवर लास्ट कॉरेस्पॉन्डेंस, अपनी लास्ट बातचीत को, ठीक है, अपनी लास्ट बातचीत को इतना टाइम हो गया है। I am writing this letter to, मैं ये लेटर इसलिए लिख रही हूँ। फिर आपको अपना पर्पस डालना है। पर्पस आपको कहाँ मिलता है? क्वेश्चन में मिलता है कि आपको किस लिए लेटर लिखना है। अगर आप फादर को लिख रहे हो कि आपको फीस जमा करनी है, उसके पैसे चाहिए, है ना, या फिर आपको बुक्स चाहिए, उसके लिए पैसे चाहिए, तो वो पर्पज़ आप यहाँ लिखोगे। उससे पहले आप क्या लिखोगे? I am writing this letter to. अगर अपने किसी दोस्त को आप अपने बहन भाई की शादी के लिए इनवाइट कर रहे हो तो I am writing this letter to invite on you this occasion, जो भी ओकेजन है, है ना। इस तरीके से आपको ये लिखना है। उसके बाद आप पर्पस डालोगे। पर्पस आपको क्वेश्चन में दिखता है, जब हम एग्जाम्पल्स करेंगे और क्लियर हो जाएगा। उसके बाद अपना पूरा मैसेज आप लिख दिया आपने जो भी आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद लीव टेकिंग फ्रेजेस में thank you, simple thank you लिख दो, ये भी मत लिखो thank you for your time, looking forward to hear from you, from you soon, नहीं, सिंपल थैंक यू लिखो, काम खत्म, ठीक है। उसके बाद सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन में आप क्या-क्या लिख सकते हो इनफॉर्मल लेटर में? Warm regards, yours loving, your affectionate, daughter, son, brother, friend, whatever you want to write, वो लिखोगे। फिर अपना नाम डालोगे। इसमें आपको कोई डेजिग्नेशन, कोई कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसको पता है हाँ भाई मेरा दोस्त है, मेरा बेटा है, मेरा जो भी है, तो आप सिर्फ अपना नाम डालोगे। तो ये एक फॉर्मेट होता है आपका जब भी आपको कोई personal letters लिखने होते हैं, इनफॉर्मल लेटर्स लिखने होते हैं। क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पे? ये वाला जो, अ, जो है इसमें आप ये वाली लाइंस याद रख सकते हो। आपको चीज़ें ऑब्वियसली टाइम आपको दिया हुआ हो भी सकता है कि आपको एक हफ्ता हो गया है हॉस्टल आए हुए, तो आपने यहाँ डाल दिया वन वीक, है ना। अगर नहीं दिया तो आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हो। उसके बाद पर्पज़ आपको क्वेश्चन में डेफिनेटली दिया हुआ ही होता है कि भाई इसलिए इस पर्पज़ के लिए आपको लेटर लिखना है, वो पर्पज़ आपको डालना है। फिर उससे रेलेवेंट फैक्ट्स आप आगे जो है लिख दोगे, ठीक है। और उसके बाद ये वाली चीज़ें तो फिर से आपको याद रख लेने वाली हैं। तो फॉर्मेट जो है वो बहुत ज़रूरी है। अगर आपने फॉर्मेट याद कर लिया ना तो आप किसी भी तरीके का लेटर आराम से लिख सकते हो। तो इसको अच्छे से देख लो एक बार, फिर हम आगे चलेंगे formal letters के फॉर्मेट पे।
ठीक है, चलो आ जाओ। अब आपका formal letter, अगर कोई आप लेटर लिख रहे हो टू द editor को, या आप किसी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के उसको लिख रहे हो, या किसी भी गवर्नमेंट ऑफिसर को लिख रहे हो, तो आपको किस तरीके के लेटर्स लिखना और क्या फॉर्मेट होना चाहिए। वापस से आपका एड्रेस होगा, फिर डेट आएगी, डेट का फॉर्मेट आपको पता है, मंथ पूरा, फिर डेट, कॉमा, फिर ईयर, है ना, ये फॉर्मेट होता है। उसके बाद आप रिसीवर डेजिग्नेशन और उसका एड्रेस डालोगे। ये चीज़ नहीं है जो आपको याद रखनी है, ये चीज़ आपको याद रखनी ज़रूरी है, क्योंकि फॉर इनफॉर्मल लेटर्स में आपको कोई सब्जेक्ट वब्जेक्ट कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं होती है ना। लेकिन जब आप formal letter लिखोगे ना, तो आपको एक तो जिस भी बंदे को आप लेटर लिख रहे हो उसका सब कुछ डालने की ज़रूरत होगी, उसके अलावा जो भी आप सब्जेक्ट है कि आप किस बारे में, आपका क्या पर्पज़ है लेटर लिखने का, वो भी आपको पहले देना होता है बॉडी से पहले। इस दो चीज़ों का याद रखना है कि दो चीज़ों का डिफरेंस हो जाता है इनफॉर्मल और फॉर्मल में। यहाँ पे हमें रिसीवर का डेजिग्नेशन और उसका एड्रेस देना होता है, है ना, और साथ ही में हमें सब्जेक्ट भी बताना होता है कि हम लेटर क्यों लिख रहे हैं। ठीक है, पहली चीज़ तो वैसी थी। दूसरे में रिसीवर का डेजिग्नेशन और उसका एडिटर एड्रेस, तो जैसे कि यहाँ पे हम letter to the editor लिख रहे हैं तो हमने लिखा the editor. अब वो जहाँ का भी एडिटर है, अगर क्वेश्चन में गिवन है कि भाई वो हिंदुस्तान टाइम्स का है तो आपने लिखा the editor Hindustan times उसके नीचे डाल दिया। अगर आपको पूरा एड्रेस दिया तो आप वो पूरा एड्रेस डालोगे, नहीं दिया तो फिर आपकी मर्जी है, आप Times of India, India Times, जिसका भी उसको एडिटर बनाना चाहते हो वो आप लिख देना यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, सब्जेक्ट जो भी आपको क्वेश्चन में दिया हुआ होगा कि भाई आपको जो है एडिटर को इसलिए लेटर लिखना है कि भाई यहाँ पे जो इतनी गंदगी हो रही है तो इसके लिए लिखें आप, ताकि जो गवर्नमेंट है उनको थोड़ा सा यहाँ पे उनका ध्यान आए, इस तरीके से बात करनी होती है, वो आपको क्वेश्चन में दिया होता है। ठीक है, तो वो आप सब्जेक्ट डाल दोगे, उसके बाद स्पेस दोगे, स्पेस के बाद sir, madam, dear sir, dear madam, इस तरीके से सैल्यूटेशन दोगे। ठीक है, उसके बाद आपकी बॉडी शुरू होगी। बॉडी में आपको दो पैराग्राफ लिखने हैं, पहले में दो पैराग्राफ लिखने हैं या फिर दोनों काम एक साथ भी कर सकते हो, डिपेंड ऑन you. ठीक है, मेन मैसेज जो भी इशू है पहले उस पर बात करोगे कि भाई ये फलाना फलाना इशू है, इस पे मुझे आपका अटेंशन ड्रॉ कराना है। फिर आप उस पर सजेशन और कंक्लूजन दोगे कि भाई इसके लिए आप ये ये काम कर सकते हो इस इशू को सॉल्व करने के लिए, और आप अपना पर्सनल ओपिनियन दे दोगे। ठीक है, ये काम हो गया। उसके बाद thank you for your time या थैंकिंग यू, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ईजी जो लगे वो लिख सकते हो। फिर याद रखना, जब भी आप formal letter लिखते हो तो आप या तो योर्स ट्रूली लिखोगे या योर्स फेथफुली लिखोगे, है ना। कभी भी योर लविंग, योर अफेक्शनेट ये सब नहीं लिखोगे, क्योंकि ऑब्वियसली वो आपका कोई रिश्तेदार नहीं है एडिटर, तो आप उससे कोई अफेक्शन वाला रिलेशन आपका नहीं है, इतना ध्यान रखना है। यहाँ पे बिल्कुल फॉर्मली हमें काम करना है। उसके बाद आप अपना नेम लिख दोगे, और अगर आप जो है कोई आपका डेजिग्नेशन है कि आप सपोज करो कोई किसी क्लब के मेंबर हो या सेक्रेटरी हो या डायरेक्टर हो, कुछ भी हो, तो आप उसके बाद अपना डेजिग्नेशन देते हो। ये आपका formal letter का फॉर्मेट होता है। ध्यान से देख लो एक बार, सिर्फ दो चीज़ों का डिफरेंस है यहाँ पर। एक तो आपको रिसीवर का डेजिग्नेशन और एड्रेस डालना है और सब्जेक्ट डालना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे एक अपना अगर कोई पद है तो डालना, नहीं है तो नहीं डालना, सिर्फ अपना नाम लिख देना है। क्लियर हो गया, ये भी इजी है। फिर आता है आपका format of a business letter. जब आपको कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी या कोई किसी को कुछ आप कोई ऑफर दे रहे हो या कुछ भी है बिजनेस रिलेटेड, तब आपको लेटर लिखने हो तो आप कैसे लिखते हो। उसमें भी सबसे पहली चीज़ आता है आपका खुद का नाम, आपकी कंपनी का नाम, आपका एड्रेस, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन में दिया है तो आप वो सारी चीज़ें डालोगे, नहीं दिया तो अपनी मर्जी से डाल देना। मतलब यहाँ पे आपको अपनी सारी डिटेल्स डालनी है, यहाँ पे आपको अपनी सारी डिटेल्स डालनी है, अपनी कंपनी के रिलेटेड सारी डिटेल्स आपको यहाँ डालनी है, ठीक है। उसके बाद डेट आ जाएगी, डेट का फॉर्मेट वही है, मंथ डेट ईयर वाला। उसके बाद जिसको आप लेटर लिख रहे हो उसका नाम, उसकी कंपनी का नाम, उसका एड्रेस, अगर कोई नंबर या ईमेल है उसका, मतलब जो चीज़ें आपने अपने लिए डाली वो आपको सामने वाले के लिए भी डालनी पड़ेगी, ठीक है, अगर दी हुई है तो, वरना आप अपनी मर्जी से बना के भी डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ भी सब्जेक्ट बताना होगा कि भाई आप जो है क्यों लिख रहे हो लेटर, स्पेस दोगे, सैल्यूटेशन डालोगे, sir ma'am, dear sir, dear ma'am, या फिर यहाँ पर आप नाम भी लिख सकते हो, जो आपको यहाँ पे रेसिपेंट का नाम दिया है वो लिख सकते हो, ठीक है। लेकिन वो नाम लिखने के साथ आप आगे सर या मैम लगाओगे, क्योंकि ये भी एक तरीके का formal letter ही होता है। समझ आ गया आपने क्या किया, खुद का नाम, खुद की कंपनी का नाम, उसका एड्रेस, उसका जो भी फ़ोन नंबर या ईमेल है वो डाला, डेट डाली, डेट डालने के बाद जिसको भी लेटर लिख रहे हो वो, उसकी कंपनी, उसका एड्रेस, उसका नाम, ये सारी चीज़ें आपको डालनी है। फिर सब्जेक्ट बताना है कि आप क्या क्यों लिख रहे हो ये लेटर, फिर स्पेस देना है, सैल्यूटेशन इस तरीके से डाल देना, dear ma'am, dear sir, dear जो भी नाम है रेसिपेंट का वो भी लिख सकते हो आप, आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट फॉर्मल लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपकी बॉडी में इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन में आप क्या करोगे कि आप जो लेटर है वो लिख रहे हो उसका मेन पर्पस क्या है, आप लेटर क्यों लिख रहे हो वो डालोगे। फिर मिडिल सेक्शन में आप अपना जो भी कंपनी वगैरह या जो भी आप उसको सामने ऑफर कर रहे हो या जो भी आपका पर्पस है उसको इलेबोरेट करोगे, उसके बारे में पॉइंट्स डालोगे, उसके बारे में डिटेल्स दोगे। उसके बाद आप क्या करोगे, उसका कंक्लूजन दोगे, है ना, जहाँ पे आप अपनी सारी चीज़ें समराइज़ करोगे। उसके बाद वापस वही thank you for your time या thank you, और यहाँ पे भी आपका yours truly, yours faithfully, yours sincerely ही चलेगा, क्योंकि ये भी formal letter का ही टाइप है business letter, ठीक है। उसके बाद आपका नेम और फिर आपका जो भी डेजिग्नेशन है आप वो डालोगे। समझ आ गया? इस तरीके से यहाँ पर आपका business letter का फॉर्मेट होता है, ठीक है। हर जो तीनों फॉर्मेट हमने देखे, तीनों में थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है, वही डिफरेंस बस आपको याद रखना है। बाकी उसके अलावा चीज़ें तो वही लाइन में चल रही हैं कि पहले हेडिंग, हेडिंग में सेंडर का एड्रेस, फिर डेट, है ना, फिर उसके बाद सैल्यूटेशन डाल दिया, सैल्यूटेशन के बाद अपना जो भी टॉपिक, जो भी बात करनी है कंटेंट वो डाल दिया, फिर थैंक यू लिखना है, फिर सब्सक्रिप्शन में आप योर्स ट्रूली योर्स फेथफुली जो भी डाल के अपना नाम डालना है, कोई डेजिग्नेशन है तो डेजिग्नेशन डालना है। ये चीज़ें तो कंपलसरी हैं, ये चीज़ें तो आपको याद हो ही जाएंगी। जो जो चीज़ें डिफरेंट हैं वो आपको थोड़ा सा ध्यान रख लेना है बस। ये आपके तीनों यहाँ पर क्या हो गए, फॉर्मेट हो गए, किस किस के, इनफॉर्मल, फॉर्मल और बिजनेस। बिजनेस भी फॉर्मल लेटर्स में ही आता है, बस यहाँ पे क्या होता है कि आप किसी बिजनेस अपॉर्चुनिटी की बात कर रहे हो इसलिए इसको business letter में डाल दिया है। क्लियर है यहाँ पर तीनों फॉर्मेट समझ आ गए। फॉर्मेट समझ आ गए तो अब आगे दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जिसने फॉर्मेट अच्छे से नहीं समझे ना उसको फिर आगे अब जब मैं एग्जाम्पल्स कराऊंगी तो उसमें इशू होगा। इसलिए मैंने सबसे पहले ही तीनों के फॉर्मेट आपको दे दिए हैं ताकि आप अच्छे से इनको याद कर लो, रट लो, माइंड में बिठा लो, ताकि आप कैसा भी, क्योंकि देखो न्यूमरस टॉपिक्स होते हैं, बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं, आप कौन-कौन से टॉपिक्स याद रखोगे, नहीं ना, तो आप फॉर्मेट याद रख लो। फॉर्मेट याद रखने से आपको क्या होगा कि बस वो टॉपिक्स और उससे फिर रेलेवेंट चीज़ें ही तो हमें लिखनी है बॉडी में, बाकी तो हमें कहीं भी कुछ नहीं करना है ना, क्योंकि क्वेश्चन ही हमें आधी से ज़्यादा चीज़ें दे देता है। जैसे कि अभी अब मैं जब एग्जाम्पल्स कराऊंगी ना इसके तो आपको सब क्लियर हो जाएगा, बट उसके लिए ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए, ये चीज़ मक्खन होनी चाहिए, ठीक है। तो हो गया ना मक्खन, क्लियर है? नहीं है तो पॉज करो और पॉज करके इसको क्लियर करना पहले, उसके बाद फिर आगे का लेक्चर देखना, ठीक है। चलो अब हमने क्योंकि सबसे पहले इनफॉर्मल लेटर्स की बात की थी तो सबसे पहले हम उनके एग्जाम्पल समझेंगे। जैसे कि आपको क्वेश्चन आ जाए कि सपोज यू आर सौरभ, यहाँ पे देखो आपका नाम दिया हुआ है आपको, you live at thirty eight A New Model Town Jalandhar, आपको आपका एड्रेस दे दिया है, मतलब सेंडर्स एड्रेस यहाँ पर गिवन है, ठीक है, सेंडर्स एड्रेस या फिर राइटर्स एड्रेस, दोनों एक ही बात है, वो आपको दिया हुआ है। अब आपको क्या करना है, अपने छोटे भाई रोहन को लेटर लिखना है, नाम दिया हुआ उसका, जो क्या है एक बुक वॉर्म है, बुक वॉर्म किताबी कीड़ा, जिसे बुक्स काफ़ी पसंद है। Persuading him to take part in games. तो यहाँ पे आपको आपका टॉपिक मिल गया है कि आपको जो है अपने छोटे भाई को लेटर लिखना है, जो एक किताबी कीड़ा है उसको गेम्स की इम्पोर्टेंस समझानी है कि भाई पढ़ना भी ज़रूरी है तो गेम्स और एक्टिव रहना भी ज़रूरी है। सारी चीज़ें आपको मिल गई। अब हमें बस अपने फॉर्मेट पे ध्यान देना है। तो भाई फॉर्मेट क्या था, सबसे पहले हेडिंग में सेंडर्स एड्रेस, सेंडर्स एड्रेस आपको दिया हुआ है thirty eight A New Model Town Jalandhar, ऐसा का ऐसा आपने डाल दिया। उसके बाद डेट डालनी होती है, डेट डालनी है तो फॉर्मेट आप ये आपको फॉर्मेट भी पता है, अपने एग्जाम वाले दिन की डेट डाल देना, सबसे ईजी, कोई डेट याद मत रखना। उसके बाद आपको क्योंकि इनफॉर्मल लेटर है तो सिंपल स्पेस देके सैल्यूटेशन देनी होती है। सैल्यूटेशन में क्योंकि आप अपने छोटे भाई से बात करो तो माय डियर रोहन या डियर रोहन, कॉमा लगाओगे, कॉमा लगाने के बाद एक स्पेस और दोगे, एक स्पेस देने के बाद अपना लेटर लिखोगे।
I received a letter from your school about your results in the terminal exams and your overall performance. ठीक है, आपने यहाँ पे क्या लिखा कि मुझे तुम्हारे स्कूल की तरफ से तुम्हारे टर्मिनल एग्जाम्स का और तुम्हारी जो तुम्हारी एकेडमिक परफॉर्मेंस थी उसके बारे में लेटर आया है। I must compliment you for your excellent scores in the academic subjects. मैं डेफिनेटली तुम्हारी प्रशंसा करूँगा कि तुमने इतना अच्छा स्कोर किया है, तुम्हारा इतना अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। ठीक है, तो आपने यहाँ पे पहले उसको क्या किया, जो उसके एकेडमिक्स वाली चीज़ थी उसको पहले कॉम्प्लीमेंट कर दिया। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ डालनी है कि आपको उसको थोड़ा सा मनाना है कि वो गेम्स वगैरह में भी पार्ट ले। At the same time, what worried me more was that your performance in the sports and co-curricular activities is not up to the mark. At the same time, जिस चीज़ ने मुझे चिंतित किया वो ये थी कि तुम्हारा स्पोर्ट्स और जो दूसरी एक्टिविटीज़ में परफॉर्मेंस है वो इतना अच्छा नहीं रहा। I think you need to realize that the aim of good education is to develop a sound mind in a sound body. ठीक है, मुझे लगता है कि तुम्हें ये चीज़ रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि अगर जो तुम्हें मतलब एक अगर अच्छी एजुकेशन हो, हो ना, तो उसके लिए तुम्हारा माइंड और बॉडी दोनों अच्छी होना चाहिए। सिर्फ माइंड अच्छा होगा और बॉडी अच्छी नहीं होगी तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। फिर आप यहाँ पे आप गेम्स की इंपॉर्टेंस दे दो, अपने हिसाब से लिख सकते हो कि भाई games teaches discipline, team spirit and cooperation, है ना। इससे हम डिसिप्लिन सीखते हैं, इससे हमें टीम वर्क आता है, कोऑपरेशन आता है। These characteristics make a person strong and lead him to success in every field. ये कैरेक्टरिस्टिक्स अगर किसी इंसान में आ गए तो वो बहुत स्ट्रांग बन जाता है, उसकी पर्सनैलिटी काफ़ी अच्छी डेवलप होती है। Remember the adage, health is wealth. एक प्रोवर्ब अब यहाँ पे तुमने डाल दिया कि भाई इस प्रोवर्ब को याद करो कि हेल्थ ही वेल्थ है। Games hardly cost us anything but the gains are tremendous. Games में हमारा कोई पैसा नहीं लगता लेकिन उससे जो हमें मिलता है वो काफ़ी बड़ा होता है। So dear brother, always give equal importance to studies as well as to physical activities. आप गेम की इंपॉर्टेंस में आपके ऊपर डिपेंड करता है क्योंकि आपको कोई वर्ड लिमिट नहीं दी है। आप एक इंपॉर्टेंस डालो, दो डालो, तीन डालो, आपके ऊपर है। मैंने आपको यहाँ तीन दे दिए। उसके बाद आप अपने ब्रदर को जो है बोल रहे हो कि भाई इक्वल इंपॉर्टेंस दो स्टडीज़ को भी और फिजिकल एक्टिविटीज़ को भी। Take part in games and have a healthy body. Games में भी हिस्सा लो और बॉडी हेल्दी रखो अपनी। Please convey my regards to elders and love to younger ones. फिर आपने डाल दिया कि भाई बड़ों को और बच्चों को प्यार देना। योर लविंग ब्रदर, और आपने अपना नाम डाल दिया सौरभ। इतना सिंपल होता है एक लेटर लिखना अगर आपको फॉर्मेट पकड़ में आ गया तो। हमने क्या किया, फॉर्मेट वाइज सारा काम किया। हमने क्या किया, हमें जो क्वेश्चन में डिटेल्स दी थी हमने वो यूज़ की। हमने क्या किया, हमें बस सिंपल टॉपिक हमने समझा कि हाँ भाई हमें गेम्स की इंपॉर्टेंस बतानी होगी, किसी को अगर हमें कन्विंस करना है किसी चीज़ के लिए तो उसके बेनिफिट्स देने होंगे, तो हमने वही किया, गेम्स के बेनिफिट्स दे दिए और उसके बाद जो है सिंपल उसको बोला कि भाई दोनों को इक्वल टाइम दो, इक्वल दोनों में पार्ट लो ताकि तुम जो है अच्छा करो। इस तरीके से आपने सिंपल एंड करा सब्सक्रिप्शन डाल के और अपना नाम डाल दिया, बस।
इस तरीके से इनफॉर्मल लेटर्स लिखे जाते हैं। चलो एक और देख लो। Suppose you are Himani, you live at, आपका नाम दिया हुआ है, एड्रेस दे दिया आपको, 110 Sarojini girls hostel, DMS college, Delhi. Write a letter to your mother telling her about the life in your hostel. ठीक है, अपनी मदर को एक लेटर लिखना है और क्या बताना उनको कि आप हॉस्टल में किस तरीके से रह रहे हो या आप क्या एक्सपीरियंस कर रही हो, वो लिखना है। तो वापस से वही senders address 110 Sarojini girl hostel, DMS college, Delhi, address डाल दिया। डेट का फॉर्मेट यही डालना है, सितंबर, जो भी आपकी मर्जी, आपको तो एग्जाम डेट याद रख लेनी कि आपको एग्जाम की डेट डालनी है। उसका फॉर्मेट कैसा रखना है, जो भी आपका मंथ है, फेब्रवरी आएगा, फेब्रवरी, फिर डेट और फिर ईयर डाल देना। स्पेस दे के salutation, my dear mummy, dear mother, जो भी आपको सही लगे डाल के कॉमा, फिर एक और स्पेस दे के I am please to receive your letter. ठीक है, आप देखो आपने जो भी आपकी डेट यहाँ पर है उससे थोड़े दिन पहले की डेट आप यहाँ डालोगे। ठीक है, ध्यान रखना, क्योंकि ऑब्वियसली जब उनका, अगर आप इस तरीके से डाल रहे हो कि उनका लेटर आया है तो पहले ही आया होगा, तो वो डेट डाल दी। I am sorry that I could not write earlier as I was settling down in the hostel. मैं माफ़ी चाहती हूँ कि मैं जल्दी लेटर का रिप्लाई नहीं कर पाई क्योंकि मैं हॉस्टल में सेटल कर रही थी, सेट हो रही थी। Everything is fine here, I would share something about my life at my hostel. आप सबसे पहले बोलोगे कि यहाँ सब ठीक है, फिर आपको जो यहाँ पर बोला गया कि आपको अपनी लाइफ के बारे में बताना है हॉस्टल की, तो आपने वही लिखा कि मैं आपसे अपनी लाइफ के बारे में शेयर करना चाहती हूँ यहाँ जो हॉस्टल में है। उसके बाद आपकी मर्जी, आप जो डिटेल्स डालना चाहो हॉस्टल वाली। First of all the food served in our hostel is best. हमें पता है एक माँ हमारी अगर चिंता करेगी तो सबसे पहले खाने की करेगी, तो हमने सबसे पहली लाइन ही डाल दी कि यहाँ जो खाना मिलता है वो बहुत अच्छा मिलता है। Although the taste is different but I am hopeful of getting used to it soon. Obviously घर के खाने में और हॉस्टल के खाने में फ़र्क होता है। तुम्हारी मर्जी है, तुम चाहो तो यहीं स्टॉप कर दो, ये लाइन मत लिखना, बट जिसे लिखनी है उसके लिए मैंने लिखी है कि भाई हाँ टेस्ट थोड़ा डिफरेंट है लेकिन मैं एडजस्ट कर लूँगी धीरे धीरे। What boys and girls study in our college. अब आपने कॉलेज के बारे में बात कर दी कि कॉलेज कोएड है, लड़के लड़कियाँ दोनों पढ़ते हैं। Faculty members in our college are well versed with their subjects, बहुत अच्छे हैं टीचर्स, उनको बहुत नॉलेज है अपने अपने सब्जेक्ट की। They are not only masters of their subjects but also very keen to share their expertise with the students. वो सिर्फ अपने सब्जेक्ट में अच्छे नहीं हैं बल्कि हमारे साथ काफ़ी इच्छुक हैं अपने जो भी एक्सपर्टीज़ है वो शेयर करने के लिए। आपकी मर्जी है, लिखनी है तो लिखना, वरना सिर्फ ये वाली लाइन लिखोगे तो भी चलेगा। The college hostel has given us a lot of freedom. Hostel में हमें काफ़ी आज़ादी है। We are very happy here, हम यहाँ बहुत खुश हैं। In the evening we can play different games in the playground. शाम को हम जो है काफ़ी सारे गेम्स खेलते हैं प्ले ग्राउंड में। It help us to utilize our free time in a very productive manner. ये हमें मदद करता है हमारा फ्री टाइम को यूज़ करने में। I would like to make maximum use of these facilities to achieve a balance personality. Regards to elder at home and love to Sara and Raja. आपने यहाँ डाल दिया कि भाई बड़ों को प्यार और मतलब बड़ों को कहते हैं ना सम्मान वगैरह वो, और बच्चों को आप किसी का भी नाम डाल दो, चाहे तो यंगर जैसे पिछले वाले में था वही लिख दो, अगर आपके कोई छोटे बहन भाई उनका नाम लिख के लिख दो, ठीक है। योर्स लविंग डॉटर, ठीक है, क्योंकि बेटी है यहाँ पे हिमानी था हमारे क्वेश्चन में, तो योर लविंग डॉटर हिमानी, और यहाँ पे आपका काम खत्म। तो मैंने आपको यहाँ सारा मैटर दिया है, अब आपकी मर्जी, आपको जितना लिखना है जितना, ऐसा भी नहीं कि बस दो लाइन लिख दो हो गया, नहीं। जो आपको लग रहा है कि अननेसेसरी है, जो आपको लगता है कि नहीं लिखना है या आपको अपनी तरफ से कुछ ऐड करना है, वो टोटली अप टू यू है, क्योंकि क्वेश्चन में जो डिटेल्स दी हैं आपको सिर्फ उन पर ही फोकस रखना है कि वो आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग डालनी है, बाकी आप अपने हिसाब से लिख सकते हो। बस इतना ध्यान रखना कि वो रेलेवेंट होना चाहिए, कुछ अलग नहीं लिखना है, ठीक है। इस तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। आप formal letters के एग्जाम्पल देख लो। Suppose you are Ranvijay, you live at 83 Adarsh Nagar, Jaipur. Write a letter to the editor of a newspaper for change of name. ठीक है, आपका, आपका नाम दिया हुआ है, एड्रेस दिया हुआ है, आपको बता रखा है letter to the editor को लिखना है, क्यों? क्योंकि आपको आपका नेम बदलना है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, एडिटर का वो नहीं दिया हुआ कि वो कहाँ का एडिटर है, तो वो आपकी मर्जी है, आप कुछ भी डाल सकते हो। आपने सबसे पहले सेंडर का एड्रेस डाला, डेट डाली, डेट का फॉर्मेट यही रहेगा। उसके बाद एडिटर को लिखना है तो द एडिटर, यहाँ नहीं दिया कि किस कौन से अखबार का एडिटर है, आपने डाल दिया Hindustan Times, Times of India डालना है टाइम्स ऑफ इंडिया डाल दो, दैनिक भास्कर डालना है दैनिक भास्कर डाल दो, दैनिक नवज्योति डालना है, जो आपको डालना है वो आपके ऊपर है, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है, ठीक है। उसके साथ साथ आपने क्या किया, चाहो तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, चाहो तो आप यहीं रोक दो और चाहो तो आप सिटी की भी नेम डाल दो। सब्जेक्ट चेंज ऑफ नेम, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया कि इसमें क्वेश्चन में ही आपको सब्जेक्ट दिया होता है, तो आप इसीलिए लेटर लिखना चाहते हो, इसलिए आपने सब्जेक्ट में क्या डाल दिया, चेंज ऑफ नेम, ठीक है। आप जो एडिटर है आपका वो सर है तो सर, अगर मैडम है तो मैडम, ठीक है, कॉमा लगा दिया, स्पेस दे देना। स्पेस देने के बाद आप लिखोगे please intimate the cost of publication of the following matter in the next weekly issue of your newspaper to enable me to send the amount by demand draft at the address to be given by you. आपने क्या बोला यहाँ पे, पहले आपने उनको बोला कि आप जो अगला लेटर जो भी आप ड्राफ्ट करो, एडिट करो, उसमें आप ये बता देना कि जो भी मैं आपको बता रहा हूँ उसकी कॉस्ट कितनी है, ताकि आप, मैं आपको वो जो कॉस्ट है वो भेज सकूँ, वो पैसे भेज सकूँ, ताकि आप ये जो फॉलोइंग डिटेल्स हैं वो उसमें छाप सकूँ, ठीक है। May it be known to all that, अब आप कैसे बात करोगे कि भाई सबको बता दो, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली चेंज ऑफ नेम हम अखबार में इसलिए डालते हैं ताकि एक प्रूफ हो जाए आपकी आइडेंटिटी का, आइडेंटिटी का। तो may it be known to all that I Ranvijay son of, अब जब भी चेंज ऑफ नेम होगा ना तो आपको आपका पूरा डिटेल देना होगा, मतलब आप फिर आपके फादर का नेम, आप किस क्लास में पढ़ते हो, आपका स्कूल, ठीक है, वो सब डालने के बाद change my name from Ram Kumar to Ranvijay Singh, ठीक है। इस तरीके से आपको पूरा लिखना है कि आप कौन से नेम से क्या नेम करना चाह रहे हो, बस।
ये आपका काम यहाँ ख़त्म हो गया। थैंकिंग यू इन एंटिसिपेशन या फिर thank you, yours faithfully, yours sincerely, yours truly, और आपको जो नाम दिया है वो आपको लिखना है। इतना इजी है letter to the editor. जब आपको सिर्फ अपना नेम चेंज कराना हो तो कुछ नहीं करना, पहले आप डाल दो कि भाई कॉस्ट ऑफ पब्लिकेशन कितना लगेगा वो, वो मुझे बता दो, ताकि जो भी आपने एड्रेस दिया है मैं उस पर पैसे भेज सकूं। और फिर आप ये सब जो है अपने उसमें अखबार में ड्राफ्ट कर दो कि सबको पता चल जाए कि मैं Ranvijay son of Shri Bharat Singh class twelfth A of S D senior secondary school Khanna Punjab have change my name from पुराना नाम टू अभी जो नाम है आपका जो दिया हुआ है क्वेश्चन में वो। फिर बस थैंक यू स्पेस दे के लिखना है, थैंक यू भी याद रखना, फिर योर्स फेथफुली सिंसियरली ट्रूली जो लिखना चाहो, और फिर आपका नाम। बस इस तरीके से आपको letter to the editor लिखना है अगर चेंज ऑफ नेम है तो। ठीक है, ज़्यादा दिक्कत वाला काम नहीं है। उसके बाद imagine you are Parth Singh, you live at, आपका नाम दिया हुआ है आपको, ठीक है। उसके बाद आपका एड्रेस दिया हुआ है 11 model town Moga. Write a letter to the commissioner of your municipal corporation. जैसा कि मैंने आपको बोला formal letters mostly letter to the editor municipal corporation के कोई ऑफिशियल या गवर्नमेंट ऑफिशियल के लिए होते हैं। तो यहाँ पे आपको किसको लिखना है, commissioner of your municipal corporation, complaining about the insanitary condition in your locality. जो भी गंदगी आपके एरिया में है उसकी कंप्लेन करने के लिए, ठीक है। तो आपने क्या किया, एड्रेस डाला, डेट डाली, डेट का फॉर्मेट आपको पता है, स्पेस देके। अब क्योंकि यहाँ पे कमिश्नर को लिख रहे हो तो कमिश्नर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन। अब देखो यहाँ ध्यान रखना, आपको एड्रेस दिया हुआ है मोगा का, तो आप अपने ही म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में कंप्लेन करोगे तो उसका एड्रेस भी क्या होगा, मोगा। तो आपने वही यहाँ डाल दिया मोगा, ये काम हो गया। फिर आपने स्पेस देके सब्जेक्ट डाल दिया, सब्जेक्ट क्या है आपका, complain about the insanitary conditions, ठीक है, ये डाल दिया। आगे चाहो तो लिख देना इन आवर लोकेलिटी, ठीक है, ये आपका सब्जेक्ट हो गया। फिर आपने सर मैम जो भी है सर डाल के कॉमा लगाया, स्पेस देना है याद रखना सब्जेक्ट के बीच में भी। फिर वापस से एक स्पेस दोगे, उसके बाद अपना लेटर शुरू करोगे आप, क्योंकि आप जब किसी चीज़ की तरफ उनका अटेंशन ले जाना चाहते हो तो आप याद रखना ये लाइन लिखनी है आपको, I would like to draw your attention towards the poor condition of the drainage system of the city. अब वो आप पे डिपेंड करता है कि आप इनसैनिटरी कंडीशन में क्या डालना चाहते हो, कि भाई गार्बेज इकट्ठा हो रहा है या फिर नाली वगैरह जो उसकी फैसिलिटी सही नहीं है या फिर कचरा कोई उठा नहीं रहा है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ लिखा गया है कि अपने एरिया में जो गंदगी है उसके बारे में आपको बात करनी है, कंप्लेन करनी है। तो यहाँ पे मैंने उठा लिया भाई ड्रेनेज सिस्टम के बारे में। Most of the times the drains are choked. It seems that the sanitary inspectors of the municipal corporation are paying little attention to the sanitary condition of the city roads and drains. आपने लिख दिया कि भाई जो नालियाँ हैं वो हर वक्त भरी रहती हैं, बंद हुई रहती हैं। ऐसा लगता है कि म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के जो सैनिटरी इंस्पेक्टर्स हैं वो अटेंशन दे नहीं रहे हैं और ध्यान दे नहीं रहे हैं अपना बिल्कुल भी इन चीज़ों पर।
This was exposed even during the pre-monsoon showers recently when the choked drains proved the claims of the civic authorities hollow. There are pits and potholes as on many important roads of the city. अब देखो क्या होता है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम अगर नालियों की होती है तो कब होती है? बारिश के टाइम में। तो आपने वो पॉइंट डाल दिया कि भाई बारिश के टाइम में इतना दिक्कत होती है और उससे इतने सारे गड्ढे वगैरह बन गए हैं, ठीक है। Heaps of garbage are seen lying in the residential areas, कचरा भी इतना पड़ा है वहाँ पर। Even public places like parks and market areas are surrounded by filth and rubbish. Even जो पब्लिक एरियाज हैं, पार्क्स और मार्केट, वो भी सब गंदगी से भरे हुए हैं। Water stagnation may lead to breeding of flies and mosquitoes. अब क्योंकि पानी आगे बढ़ ही नहीं रहा है ड्रेनेज सिस्टम से, तो क्या हो रहा है, वहाँ पे ठहरा हुआ पानी है। ठहरा हुआ पानी जो है वो मलेरिया कॉज कर सकता है क्योंकि उसमें मच्छर होने लगते हैं। Such a situation may lead to outbreak of an epidemic, ठीक है। एपिडेमिक कोई भी इस तरीके के, जैसे कोविड, कोविड क्या था, एपिडेमिक था, इस तरीके से कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। I must plead that this is high time to set things right. मैं आपसे विनती करता हूँ कि ये अब बहुत हाई टाइम है कि अब चीज़ें सही की जाएं। These choked drains must be cleaned immediately and potholed roads must be repaired on priority. ये जो नाली है जो बंद हो चुकी है, इनको अनचॉक करना या इनको जो है क्लीन करना बहुत ज़रूरी है, और जो रोड पे गड्ढे हुए हैं इनको भी भरना बहुत ज़रूरी है। If prompt action is not taken the whole town will soon fall prey to serious health crisis. अगर एक्शन नहीं लिया गया अभी भी तो पूरा शहर जो है उसको बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। थैंकिंग यू इन एंटिसिपेशन, वापस देखो स्पेस दे के लिखना है या थैंकिंग यू, थैंक यू जो लिखना चाहो। योर्स फेथफुली, ट्रूली, सिंसियरली आपके ऊपर है और आपको फिर नाम डालना है जो भी गिवन है। इस तरीके से आपको अपना formal letter लिखना है अगर किसी को लिखना होता है तो, ठीक है। उसके बाद business letters. अब business letter में देखो आपको एग्जाम्पल है, यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है, ठीक है, आपका एड्रेस दिया हुआ है और आपको जो सामने वाला बंदा है, जो रिसीवर है, उसका एड्रेस दिया हुआ है, सब कुछ दिया है। तो आपने अपने बारे में डाल दिया, पार्थ शर्मा जो भी आपकी कंपनी है जहाँ पर भी है वो डाल दिया, और यहाँ पे आपने क्या डाल दिया कि भाई पूरा उसका एड्रेस डाल दिया। उसके बाद स्पेस देकर आपने डेट डाली, डेट का फॉर्मेट ये होना चाहिए। स्पेस देकर टू लिखोगे पहले, टू लिखकर जो भी कंपनी वाला है सामने मेघा विश्वास क्या है, वो जनरल मैनेजर है, कहाँ की है, एसक्यूएल टेक इंडस्ट्रीज़ की है, उसका ऑफिस का एजी ऑफिस जयपुर में है, और सारी डिटेल्स आपने एज इट इज़ डाल दी, ठीक है। उसके बाद क्या करोगे, उसके बाद आप सैल्यूटेशन डालोगे, dear Mrs Megha, We are happy to inform you that during the Board of Directors meeting held on 18 September, your proposal for the provision of internet service to this company in the forthcoming financial year was chosen. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ होगा कि भाई यहाँ पे आपने सब्जेक्ट क्यों नहीं डाला है, क्योंकि आप किसी को रिप्लाई कर रहे हो, बता रहे हो कि भाई आपने जो भी, आ, आ, वो ऑफर दिया था वो हमने सेलेक्ट कर लिया है, है ना। तो आपने यही बात की कि जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग हुई थी 18 सितंबर को, तो आपका जो प्रपोजल था प्रोविजन ऑफ इंटरनेट सर्विस का वो इस बार चूज़ किया गया है।
Everyone was satisfied with the details mentioned in the proposal. We would like to offer you this contract for 1 year. तो जो भी लोग थे वो सारे इससे सेटिस्फाई हैं, है ना, आपके प्रपोजल से, और हम जो है आपको ये ऑफर, मतलब ये जो कॉन्ट्रैक्ट है वो एक साल के लिए देना चाहते हैं, ठीक है। We will be sending a representative from our company to you for completion of the paperwork. आप देखो, जब आप कोई चीज़ कर लेते हो तो ऑब्वियसली आप अपनी कंपनी से किसी बंदे को भेजोगे पेपर वर्क वगैरह लेकर या जो भी चीज़ें हैं वो कर कर, है ना। As you had mentioned, we decided to stick to the price specified in your proposal. और जितना आपने पैसे रखे थे हम उसी प्राइस पर ये चीज़ करने के लिए तैयार हैं। The entire amount will be paid in 3 installments. अब आपने यहाँ डाल दिया, आपकी मर्जी, अगर डालना चाहो तो डालो, नहीं डालना तो मत डालना। आपने डाल दिया कि भाई जो अमाउंट है वो 3 इंस्टॉलमेंट्स में आपको दिया जाएगा। पहली इंस्टॉलमेंट जो है आपको कॉन्ट्रैक्ट डेट पर दे दी जाएगी, तो आपको 2 मंथ के अंदर अंदर दे दी जाएगी, ठीक है। तो आपने यहाँ बेसिकली क्या किया, उसको इन्फॉर्म किया है कि आपका जो बिजनेस प्रपोजल था वो हमने एक्सेप्ट कर लिया है। बस उसके बाद क्या था, simple, we shall rely on your service as your company is well known for its quality service, we look forward to having a cordial relationship with your company. Obviously आप डालोगे कि भाई आप एक साल के लिए अगर हमने आपको कॉन्ट्रैक्ट दे दिया तो हम आप पर पूरी तरीके से निर्भर हैं और हम जो है वी आर लुकिंग फॉरवर्ड कि हम एक अच्छा रिलेशनशिप बनाएँ दोनों कंपनीज के बीच में। बस फिर वही थैंक यू लिखना है, फिर योर सिंसियरली, और आपने अपना नाम डाल देना, बस इस तरीके से business letter लिखे जाते हैं, ठीक है। तो business letters जो हैं वो यहाँ पर आपको देने का ये सेंस था मेरा। देखो एग्जाम में बहुत रेयर चांसेस होते हैं कि business letter आ जाते हैं, लेकिन मैंने आपको यहाँ business letter का एग्जाम्पल इसलिए कराया ताकि आपको ये पता चले कि अगर आ गया तो क्या करोगे, है ना। क्योंकि बहुत से टीचर्स क्या करते हैं, business letters वगैरह बच्चों को बताते ही नहीं है कि आते ही नहीं है, बट उस वक्त बच्चा क्या करेगा अगर एग्जाम में किसी ने डाल दिया कि business letter लिखना है। तो इसलिए ये एग्जाम्पल देना ज़रूरी था, क्योंकि कंटेंट तो आप खुद लिख लोगे लेकिन उसका फॉर्मेट कहाँ से लाओगे। तो business letters आपके लिए इसलिए ज़रूरी हैं क्योंकि ये बहुत रेयर केसेस होते हैं और वो पता नहीं किसका बैड लक हो कि आ जाए, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत से टीचर्स मैंने देखे हैं जो नेग्लेक्ट कर देते हैं। इवन हमारे टाइम में भी business letters हमें कराए नहीं गए थे, ठीक है, बट वी वर फॉर्चुनेट कि आया नहीं था या ऑप्शन में था, आई गेस आया था बट ऑप्शन था तो फिर हमने वो वाला कर लिया था। बट अगर आप, मैं कोई चांस नहीं चाहती कि बच्चे जो हैं, मेरे जो बच्चे हैं उनको कोई भी दिक्कत हो या ऐसा लगे कि भाई मैम ने नहीं कराया, इसलिए business letters का आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा, कुछ नहीं है बस फॉर्मेट याद रख लेना, बाकी इजी है, ठीक है। तो इसी के साथ आज की जो क्लास है वो हम यहाँ फिनिश करते हैं, लेकिन ये टॉपिक फिनिश नहीं हुआ है क्योंकि अभी मैं आपको एप्लीकेशन लिखना सिखाऊंगी और रेज्यूमेज कैसे लिखते हैं वो भी सिखाऊंगी, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हम कल करेंगे। आज की क्लास यहाँ फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.